तो जय हिंद सभी को, गुड इवनिंग। मैं जुवेश कुमार स्वागत करता हूं आपका teachers adda 247 पर। तो निधि सिंह, तान्या कक्कड़, तो सभी का welcome है। चलिए सेशन की शुरुआत करते हैं। यस बेटा, आज क्लास है। <clears throat> तो आज हम environmental studies के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करेंगे जो CTET, REET, UP-TET और DSSSB और KVS के एग्जाम में आ चुके हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन को। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। अब ये आप इसे जीके का भी क्वेश्चन मान सकते हैं और आप इसे वैसे भी मान सकते हैं कि आपका evs में, क्योंकि कई बार ये पूछा जाता है कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन सी कहाँ पे सिचुएटेड है। तो बिनसार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपकी कहाँ पे स्थित है, जल्दी से मैं बताता हूँ। इस क्वेश्चन का आंसर आपका होगा Himachal Pradesh. Binsar wild life sanctuary आपका कहाँ पे पड़ता है? हिमाचल प्रदेश में। ध्यान रखिएगा, हिमाचल प्रदेश में एक आपका पड़ता है हिमालयन जूलॉजिकल पार्क। ध्यान रखिएगा, आपको तो इन्फॉर्मेशन होगी, मेरे को पता है इसकी, लेकिन कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन जो मैं देता हूँ वो आप जरूर नोट करिएगा। हिमालयन जूलॉजिकल पार्क अगर आपसे पूछा जाए, लॉजिकल पार्क, तो वह आपका कहाँ पे पड़ता है? हिमाचल प्रदेश में पड़ता है। फिर ध्यान रखिएगा, जम्मू कश्मीर में, जम्मू कश्मीर में आपका पड़ता है दाची, Dachigam national park, Dachigam national park. Okay, ये जो दाचीगम नेशनल पार्क है ये एक हिरण के लिए बहुत प्रसिद्ध है, जिसे हंगुल या मक मस्क डियर बोलते हैं, जिसे हंगुल या मस्क डियर हम बोलते हैं। ध्यान रखिएगा, हिमाचल प्रदेश में आपका एक रामसर साइट भी है, ठीक है। हिमाचल प्रदेश में एक रामसर साइट भी है जिसका नाम है रेणुका लेक, जिसका नाम क्या है? रेणुका लेक। और ये जो रेणुका लेक है, it is the smallest Ramsar site. ये आपकी क्या है? स्मॉलेस्ट रामसर साइट है। ओके, स्मॉलेस्ट रामसर साइट आपसे ऐसे भी होगी। ओके ओके बेटा, बिल्कुल आप इफ्तार करें, रोज़ा खोलिए आप अपना, और प्रभु से, ईश्वर से, अल्लाह से ये दुआ करो कि भाई ये कोरोना का जो है ना, ये जल्दी से ख़त्म कर दे, बस वो एक जादू का झड़ी चला के। ओके चंदन सर, आपको प्रणाम सर, बहुत बहुत अच्छा। उत्तराखंड, उत्तराखंड में भारत का सबसे पहला जो नेशनल पार्क है आपका जिम कॉर्बेट पड़ता है, जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क पड़ता है। वैसे तो इसमें और भी है, इसमें एक valley of flowers national park भी पड़ता है। क्या पड़ता है? Valley of flower national park है। और ध्यान रखिएगा, <clears throat> उत्तराखंड की पहली Ramsar site, first Ramsar site, first Ramsar site जो उत्तराखंड की है वो बनी है देहरादून में, आसन, ओके, आसन कंजर्वेशन, कंजर्वेशन, कंजर्वेशन सेंटर नाम है इसका, ठीक है, आसन कंजर्वेशन सेंटर, ये उत्तराखंड की पहली रामसर साइट है। अच्छा, उत्तराखंड में एक और चीज़ होगी इंपॉर्टेंट, ओके, उत्तराखंड में एक और चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, वो क्या है? भारत का पहला हिमालयन, इंडियाज फर्स्ट, देखो मैं आपको करंट अफेयर्स पे भी बेस करा रहा हूँ, India's first Himalayan leopard conservation centre, Himalayan, okay, या जिसे हिमालयन लेपर्ड या स्नो लेपर्ड बोलते हैं, स्नो लेपर्ड कंजर्वेशन सेंटर आपका, कंजर्वेशन सेंटर आपका कहाँ पे ओपन किया गया है? वो उत्तराखंड में भी। इस क्वेश्चन का आंसर लेकिन क्या है? हिमाचल प्रदेश है। तो एक क्वेश्चन में मैंने आपको कितनी जानकारी दी, इसका ध्यान रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न ये है कि भाई which of the following region has rich in diversity and density of plant. तो warm tropical, desert region, cool Arctic या पोलर रीजन। आपको मैंने बायोडाइवर्सिटी भी कराया है और फिर मैंने आपको बायोम्स भी कराया था। अगर हम पृथ्वी की संरचना को देखें, जैसे अगर ये पृथ्वी है, <clears throat> पृथ्वी की संरचना को देखें तो पृथ्वी पे जलवायु पेटियां पाई जाती है। क्या पाई जाती है? जलवायु पेटियां, जिन्हें हम बोलते हैं आपका क्लाइमेट बेल्ट्स। अब ये देखो, ये आपकी इक्वेटर है, ओके, ये अर्थ को दो पार्ट्स में डिवाइड करती है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और सदर्न हेमिस्फीयर। और यहाँ आपकी ये पड़ती है आपकी लाइन ऑफ कैंसर, ये आपकी क्या है? लाइन ऑफ कैंसर है। और ध्यान रखिएगा ये आपकी लाइन ऑफ कैप्रिकॉन है, ये आपकी क्या है? कैप्रिकॉन। तो यहाँ पर ना पूरे साल टेम्परेचर बहुत हाई रहता है, यहाँ पे पूरे साल टेम्परेचर बहुत हाई रहता है। और ये जो रीजन होता है इसे हम बोलते हैं ट्रॉपिकल रीजन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ट्रॉपिकल रीजन बोलते हैं। और सबसे ज़्यादा जै-, जैव विविधता है वो आपका ट्रॉपिकल रीजन में ही पाई जाती है, क्योंकि गर्मी के कारण यहाँ पे हुमस, वर्षा के वर्षा होती है, वर्षा के कारण प्लांट्स होते हैं, प्लांट्स के और नमी के कारण आपके कई प्रकार के जीव जंतु भी होते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए होगा। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता कि भाई रिच अगर सबसे कम, तो सबसे कम आपकी किस में होती है? पोलर रीजन में। जो बायोडायवर्सिटी लोएस्ट होती है वो किस में होती है? आपकी पोलर रीजन में। ओके, पोलर रीजन में तो आपकी बायोडायवर्सिटी बिल्कुल लो, लोएस्ट होती है। ओके, क्योंकि आप वहाँ पे क्या है, <clears throat> मीना कुमारी बेटा आपको गुड इवनिंग। और ध्यान रखिएगा लोएस्ट होती है। और ध्यान रखिएगा यहाँ पे इक्का दुक्का, एक तो आपका वो क्या बोलते हैं, वाटर सील, सील पाई जाती है, पोलर बियर पाया जाता है, और कौन से जानवर, ना कोई पक्षी होता, ना कोई किसी प्रकार का कोई प्रकार का जीव होता। तो पोलर रीजन में बायोडायवर्सिटी सबसे कम होती है और वार्म ट्रॉपिकल रीजन में बायोडायवर्सिटी सबसे अधिक होती है। जय हिंद दारा सिंह सर। चलिए आगे बढ़ते हैं। The study of interaction between living organism and environment is termed as ecology, ecosystem, Aecology and coenology. मैंने आपको इकोसिस्टम भी बताया है, आपको मैंने इकोलॉजी के बारे में बताया है, एक्यूटोलॉजी और सीनोलॉजी। जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा कि the study of interaction between living organism and environment is known as ecology, ecosystem, etiology and coenology. Okay, तो ध्यान रखिएगा। अब एक एक के बारे में बात करते हैं। अगर लिविंग ऑर्गेनिज्म की हम बात करते हैं अपने एनवायरनमेंट के साथ, नमस्कार संदीप पांडे सर, तो उसे हम क्या बोलते हैं, लिविंग ऑर्गेनिज्म का उसका जो एनवायरनमेंट है तो वो तो इकोलॉजी ही कहलाता है ना। ओके, वो तो आपका इकोलॉजी ही कहलाता है। अब बात करते हैं इकोसिस्टम। ओके, इकोसिस्टम, इकोसिस्टम की जो डेफिनेशन अगर आप देखो तो इकोसिस्टम क्या होता है, a biological community interacting organism with फिर देयर फिजिकल एनवायरनमेंट। और अगर हम देखें इकोलॉजी की डेफिनेशन, इकोलॉजी की डेफिनेशन आपकी जो होती है, इकोलॉजी की डेफिनेशन जो आपकी बताती है वो इकोलॉजी की डेफिनेशन क्या होता है, a branch of a branch of biology that deals with the relation of organism with their physical surrounding. तो दोनों हैं तो लगभग बराबर है, लेकिन जो इकोलॉजी है वो एक स्टडी है। यहाँ पे ध्यान रखिएगा, यहाँ पूछा गया है स्टडी, तो इकोसिस्टम तो स्टडी नहीं है ना, इकोलॉजी स्टडी है ना। ऑप्शन नंबर ए होगा ना। गरिमा यादव, एक बार बताओ इकोसिस्टम एक स्टडी है क्या? इकोसिस्टम है पारिस्थितिक तंत्र, ये एक प्रणाली है, ये एक सिस्टम है, लेकिन यहाँ आपसे पूछा गया है स्टडी। इकोलॉजी दोनों में ही क्या होता है कि लिविंग ऑर्गेनिज्म का अपने आसपास के पर्यावरण के अंतर संबंधों को देखा जाता है, इंटर रिलेशनशिप का देखा जाता है। लेकिन पारिस्थितिक तंत्र को हम एक अध्ययन नहीं बोल सकते। अध्ययन तो हम किसे बोलेंगे, इकोलॉजी को बोलेंगे ना। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। इकोसिस्टम भी इसी जैसा होता है, लेकिन ये आपका एक सिस्टम होता है, एक तंत्र होता है। एक्यूटोलॉजी आपका क्या बोला जाता है, और सीनोलॉजी। अगर एक्यूटोलॉजी आपका जो होता है ऑक्टोलॉजी से बोलते हैं। अगर हम किसी एक पर्टिकुलर स्पीशीज की बात करें, इसमें हम क्या करते हैं, एक पर्टिकुलर पर्टिकुलर स्पीशीज की बात करें, यानी किसी एक विशेष प्रजाति की बात करें, उसका इंटरेक्शन अगर अपने आसपास के एनवायरनमेंट, जैसे मेंढक का हो गया या उभयचर जीव हो गए, उभयचर यानी एम्फीबियन जो जल थल में रहते हैं, उनका हो गया आपका सीनोलॉजी हो गया। Amin Khan good evening sir. और सीनोलॉजी हो गया कम्युनिटी बेस्ड। सीनोलॉजी आपका कैसा हो गया, कम्युनिटी बेस्ड हो गया, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं।
Flora and fauna in lakes आपका कैसा होता है? लेंटिक होता है, लोटिक होता है, एबायोटिक होता है या नन ऑफ these होता है? जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। लेंटिक होता है, लोटिक होता है या बायोटिक होता है? जल्दी से बताइएगा। लेंटिक इकोसिस्टम होता है फ्लोरा एंड फोना पॉन्ड्स में या लोटिक होता है? जल्दी बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। लेंटिक लोटिक क्या होगा? देखो इकोसिस्टम जो होता है ना, इकोसिस्टम जो है दो टाइप से डिवाइड किया जाता है। इकोसिस्टम को आपका दो टाइप से डिवाइड किया जाता है। एक होता है आपका टेरेस्ट्रियल, ओके, टेरेस्ट्रियल आपका जो होता है लैंड पे होता है, ठीक है, टेरेस्ट्रियल। दूसरा होता है आपका एक्वेटिक। अब इसमें भी आपका एक्वेटिक में भी आपका क्या होता है, एक आर्टिफिशियल होता है, एक नेचुरल होता है। आर्टिफिशियल हो गया जैसे मेरे घर में फिश एक्वेरियम है या धान का खेत हो गया, वो आपका आर्टिफिशियल हो गया। अब आपका जो नेचुरल होता है, नेचुरल में भी दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, फ्रेश वाटर होता है और आपका मरीन वाटर में होता है, ठीक है। और फिर इनको भी फ्रेश वाटर में भी दो टाइप के होते हैं, एक होता है फ्लोइंग जैसे नदी हो गया या कोई कैनाल या नहर हो गई, और एक हो गया आपका स्टिल वाटर, स्टिल जैसे तालाब हो गया या कोई लेक हो गई, स्टिल वाटर। तो जो स्टिल वाला होता है ना उसे लेंटिक बोलते हैं, जो स्टिल वाला होता है ना उसे लेंटिक बोलते हैं, और जो फ्लोइंग वाटर होता है उसे लोटिक बोलते हैं। उसे क्या बोलते हैं? फ्लोइंग वाटर को हम क्या बोलते हैं? लोटिक बोलते हैं। फ्लोइंग वाटर को हम क्या बोलते हैं? आपका लोटिक बोलते हैं। फ्लोइंग वाटर आपका जो होता है वो लोटिक होता है और स्टिल वाटर आपका लेंटिक होता है। ओके, आई होप आप लोगों को मेरी बात समझ में आई होगी, और सेशन अगर आपको अच्छा लगता है तो सेशन को लाइक जरूर करिएगा। अगला क्वेश्चन, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे किस दिन सेलिब्रेट किया जाता है? बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, ये क्यों सेलिब्रेट किया जाता है उसे ध्यान रखिएगा। वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे इसलिए सेलिब्रेट किया जाता है क्योंकि United Nation Environment Programme, okay, United Nation Environment Programme की जो फाउंडेशन है वो आपका फिफ्थ ऑफ जून 1971 को की गई थी। फिफ्थ ऑफ जून 1971 को आपकी यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम की फाउंडेशन की गई थी। इसी वजह से आपका फिफ्थ ऑफ जून को क्या मनाया जाता है? एनवायरनमेंट डे। ये बाद में मनाना शुरू करा, एकदम से मनाना शुरू नहीं करा था। ध्यान रखिएगा इसका जो हेडक्वार्टर है, ठीक है, इसका जो हेडक्वार्टर है वो आपका कहाँ पड़ता है? इसका हेडक्वार्टर पड़ता है नैरोबी। ओके, नैरोबी, नैरोबी किसकी कैपिटल है? कीनिया की कैपिटल है। किसकी कैपिटल है? कीनिया की कैपिटल है। अच्छा, इस यूनाइटेड नेशन प्रोग्राम ने 2020 में एक नया दिवस मनाना शुरू करा है, ठीक है। ये दिवस कौन सा है? ये दिवस मनाया जाता है 7 सितंबर को, ठीक है। 8 सितंबर को तो आपका क्या होता है? 8 सितंबर को बताइए कौन सा दिन होता है? ओके, 7 सितंबर, चलो 7 सितंबर फिफ्थ सितंबर, फोर्टीन सितंबर। और वैसे आपको मैं बताऊं, सप्ताह सितंबर का जो पहला हफ्ता होता है उसे पोषण माह के तौर पे मनाते हैं हम। 1992 से मना रहे हैं पोषण माह। आपके environmental studies में हम न्यूट्रिशन पढ़ते हैं ना, न्यूट्रिशन एंड फूड, तो सितंबर का जो पहला हफ्ता होता है ना, पोषण माह के तौर पर हम उसे सेलिब्रेट करते हैं। ओके, अब जरा यहाँ पे ध्यान से सुनो, ये जो आपका ये मनाना शुरू करा है, इस दिव-, इसका नाम है international day. Okay, international day, international, okay Mehboob Alam, day for clean air and blue skies. Okay, clean air and blue skies. अब इसे हिंदी में मैं बताना चाहूँ कि साफ वायु या स्वच्छ वायु और नीले आसमान के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस ये मनाना शुरू करा है यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम ने 7 सितंबर 2020 से पहली बार मनाया गया। फिर abundance of species in a population with within its habitat is called, okay, abundance of species, okay, in a population, uh, population यानी अगर एक जगह पर एक ही प्रकार की प्रजाति सबसे अधिक पाई जाती है तो उसे हम क्या बोलते हैं। जैसे अगर आप देखो, uh, जो ज़्यादातर आपका, uh, आपके ये जो हैं रेप्टाइल्स हैं, ये आपको सबसे ज़्यादा अधिक कहाँ पाएंगे? आपको उस जंगली इलाकों में पाएंगे, और जहाँ पे गर्मी अधिक होती है तो वहाँ पे वो रेप्टाइल्स अधिक होते हैं। तो वही क्या होते हैं, नीचे डेंसिटी इसे हम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? आवासीय घनत्व, नीचे डेंसिटी यानी आवासीय दिवस। शिक्षा दिवस तो बिल्कुल 5 सितंबर को मनाया जाता है, और उससे ठीक एक, एक महीने बाद आपका मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय शिक्षक दिवस। 8 सितंबर को मनाया जाता है विश्व साक्षरता दिवस, वर्ल्ड लिटरेसी रेट। 14 सितंबर को मनाया जाता है आपका क्या मनाया जाता है 14 सितंबर को? 14 सितंबर को मनाया जाता है आपका हिंदी दिवस। 15 सितंबर को आपका क्या मनाया जाता है? 15 सितंबर को मनाया जाता है इंजीनियर्स डे, ओके, यानी यांत्रिक दिवस, क्योंकि एम विश्वेश्वरैया का जन्म दिवस होता है। 16 सितंबर को हम क्या मनाते हैं? 16 सितंबर को हम मनाते हैं विश्व ओजोन दिवस, ओके, विश्व ओजोन दिवस। और 17 सितंबर को हम मनाते हैं राष्ट्रीय बेरोजगारी दिवस। तो ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। 17 सितंबर को राष्ट्रीय बेरोजगारी दिवस है, पिछली बार बच्चों ने मनाया था, आप जानते हैं किसका बर्थडे है। फिर the the process of evaporation and precipitation is known as, Okay, the process of evaporation and precipitation is known as carbon cycle, nitrogen cycle, calcium cycle, hydrological cycle. इस क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा क्या होगा। इवेपोरेशन, देखो एक होता है वेपराइजेशन और एक होता है इवेपोरेशन। वेपोराइजेशन को हम बोलते हैं वाष्पीकरण, ओके, और इवेपोरेशन को हम बोलते हैं वा, सॉरी इवेपोरेशन को हम बोलते हैं वाष्पीकरण और वेपराइजेशन को होता है वाष्पोत्सर्जन। वेपराइजेशन का मतलब होता है जब पानी को हम 100 डिग्री तक उबाले उसके बाद वो किस में कन्वर्ट हो, जल वाष्प में बदले, और अपने बॉइलिंग पॉइंट से नीचे, अपने भापांक से कम, ओके, अपने भापांक से कम वो अगर पानी जो है जलवाष्प में बदलता उसे इवेपोरेशन बोलते हैं। तो कई प्रकार की साइकिल होती है, carbon cycle, nitrogen cycle, calcium cycle, hydrological cycle. इस क्वेश्चन का आंसर आपका क्या होगा, हाइड्रोलॉजिकल साइकिल। इसे वाटर साइकिल भी हम बोलते हैं। इसे हम क्या बोलते हैं, वाटर साइकिल भी हम इसे बोलते हैं, ठीक है, इसे हम क्या बोलते हैं, वाटर साइकिल भी बोलते हैं। अब जरा इसे देखिएगा कैसे, ओके, समझिएगा इसे कैसे बात करते हैं। देखो ये एक तालाब है, ठीक है, ये एक तालाब है पानी से भरा हुआ। अब इवेपोरेशन हुआ, पानी जल वाष्प में बदला और इससे क्या बन गया, इससे बन गया बादल बन गया, ठीक है, इससे क्या बन गया, बादल। अब ये क्या हुआ है, ये हुआ है इवेपोरेशन, ठीक है, ये क्या हुआ, इवेपोरेशन यानी वाष्पीकरण। अब ये बादल से आपका क्या होता है, ये बादल अब यहाँ पहुंचेगा, अब ये कई सारे बादल हो गए, अब ये पानी की बूंदों में वापस आएगा, पानी की बूंदें यानी वर्षा। ये क्या है आपका संवहन, इसे कंडेंसेशन बोलते हैं, कंडेंसेशन। तो जो बारिश का बरसना होता है उसे ही तो हम प्रेसिपिटेशन बोलते हैं। ये बह के इधर आ, अब ये इधर आएगा, तो ये एक वाटर साइकिल ही तो हो गया। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। ओके, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। Yes Neenal Gupta, ask any question. Okay, फिर अब आपके सामने अगला क्वेश्चन ये रहा, इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा। Which of the following pair geographical area shows maximum diversity in our area? Okay, okay, yes, BEd वाले दे सकते हैं। ओके, तो जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का answer. Which of the following pair, which of the following pair of geographical area shows maximum biodiversity in India? अब जहां ध्यान रखेगा, जहां पे सबसे ज़्यादा गर्मी और हुमस होगी, जहां सबसे ज़्यादा गर्मी और हुमस होगी वहां पर आपको सबसे ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी मिलेगी, यानी जैव विविधता आपको मिलेगी। तो ज़रा जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, फिर मैं आपको मैं बताता हूँ और आपको समझाऊंगा भी कि सबसे ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी आपकी कहाँ पाई जाती है। तो ऑप्शन नंबर इसका आंसर बता रहे हैं डी, ईस्टर्न हिमालयाज और वेस्टर्न घाट्स। कविता ने इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी बताया है। कविता ने इसका आंसर क्या बताया है? Option number B. Actually इसका आंसर जो है ना ऑप्शन नंबर डी है। इसका आंसर क्या है आपका? Option number D. अगर हम भारत का नक्शा देखें, ओके, अगर हम भारत का नक्शा देखें तो इसमें आपको मैं बताता हूँ, जंगलों के भी प्रकार होते हैं, आपको पता हो, जैसे ट्रॉपिकल फॉरेस्ट होता है, जंगलों के भी आपके क्या होते हैं, प्रकार होते हैं। ये हमारा भारत का मैप बनाने की कोशिश करते हैं छोटा सा, ताकि आप लोगों को समझा सकूं। ठीक है, तो यहाँ पे जो आपका ये पड़ता है ना, ये वेस्टर्न घाट्स, यहाँ पे सबसे ज़्यादा आपकी बारिश भी होती है, मानसून भी आपका यहीं पे ही आकर टकराता है। सबसे पहले मानसून केरल में ही तो आता है। तो ये आपका क्या है, वेस्टर्न घाट्स। वेस्टर्न घाट्स में आपकी सबसे ज़्यादा क्या पाई जाती है, जैव विविधता, और आपका जो ईस्टर्न हिमालयाज है, स्पेशली आपका नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम के जंगल, ठीक है, यहाँ पे बल्कि आर्मी का जो इंडियन आर्मी का जो जंगल वॉरफेयर स्कूल है ना, वो यहीं पे, तो इस वजह से यहाँ पे सबसे ज़्यादा जैव विविधता पाई जाती है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। राज ठाकुर साहब ने एकदम धमाकेदार तरीके से आंसर दिया है। अगला क्वेश्चन, अब इस क्वेश्चन का आंसर बताओ कि upright position in biomass from the top. यहाँ पे ध्यान रखा, ऊपर से पूछा गया है, और from the top. Biomass, biomass mass अगर हम देखें तो फिजिक्स की या साइंस की लैंग्वेज में मास है, मास उसे बोलता है जो स्थान घेरता हो, ठीक है। अगर साइंस की लैंग्वेज में मास को हम देखें जो स्थान घेरता हो, तो बायोमास यानी जैविक बायोमास की जो सबसे ज़्यादा स्थान घेरता है। अब ऊपर से नीचे तक हम इसे देखें तो आप पिरामिड देखते हैं, पिरामिड ऑफ बायोमास तो आपने देखा ही होगा, ओके। पिरामिड ऑफ बायोमास इस तरीके से होता है। तो पिरामिड ऑफ बायोमास में सबसे ज़्यादा जो पाया जाता है, सबसे ज़्यादा क्या पाया जाता है, पेड़ पौधे होते हैं। सबसे ज़्यादा आपके क्या होते हैं, पेड़ पौधे होते हैं, जिन्हें हम प्रोड्यूसर बोलते हैं, जिन्हें हम क्या बोलते हैं, प्रोड्यूसर, प्रोड्यूसर भी बोलते हैं, ट्रीज भी होता है। फिर उसके बाद आपका आता है ओमनीवोरस आ रहा था, ओमनीवोर्स आता है। उसके बाद ओमनीवोर्स के बाद कार्निवोर्स आता है, कार्निवोरस आता है, कार्निवोरस के बाद टॉप कार्निवोरस आता है, ठीक है। अब यहाँ से पूछा है अपराइट अगर सीधा हो तो हर्बीवोरस आपका किस में आएगा, ठीक है, हर्बीवोरस, ओके सॉरी हर्बीवोरस, ओमनीवोरस लिख दिया इसे, ओमनीवोरस की जगह मेरे को हर्बीवोरस लिखना था यहाँ पे, ठीक है। तो अब ये आपका नीचे से देखा जाए तो आपका सेकंड पे आएगा, ठीक है। नीचे से देखा जाए तो आपका किस पे आएगा, सेकंड पे आएगा नीचे से अगर देखा जाए तो। लेकिन हमें कहाँ से देखना, फ्रॉम द टॉप, तो फ्रॉम द टॉप तो आपका थर्ड पे आएगा ना। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। फ्रॉम द टॉप तो आपका किस पे आएगा, थर्ड पे आएगा ना, तो ऑप्शन नंबर डी इसका, सॉरी ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। आगे बढ़ता है, मोस्ट स्टेबल इकोसिस्टम, सबसे ज्यादा स्टेबल इकोसिस्टम कौन सा होता है आपका, समुद्र, वन, रेगिस्तान या पर्वत? जल्दी से बताएगा मोस्ट स्टेबल इकोसिस्टम कौन सा होता है। और सेशन को ना शेयर और लाइक जरूर करेगा। और कल मैं स्पेशली आपको जो evs के बहुत रिपीटेड क्वेश्चंस है ना वो ज़रूर कराऊंगा, तो कल का सेशन बिल्कुल मत छोड़िएगा। मोस्ट स्टेबल इकोसिस्टम, अरे बी कौन सा आंसर, बी क्यों आंसर लगा रहा? पेड़ कट जाते हैं तो अपरदन, इरोजन होता है, इरोजन होता है तो भूस्खलन होता है, भूस्खलन होता है तो बाढ़ आती है। तो वन तो सबसे ज़्यादा वनरेबल, सबसे ज़्यादा उसमें तो कुछ भी छेड़छाड़ करो, एक माचिस की तीली भी फेंक दो तो पूरा जंगल आग पकड़ लेगा। बिल्कुल ठाकुर ने इसका आंसर सही दिया, ओशियन। ओशियन का आकार इतना बड़ा है, ओशियन का आकार इतना बड़ा है कि इसमें ना जैसे छोटी छोटी चीज़ों पे इस पर फर्क नहीं पड़ता। ओशियन ऑप्शन नंबर ए सबसे स्टेबल है। ओके, अगला question, in a forest ecosystem, okay जंगल के पारिस्थितिक तंत्र में आपका जो फंजाई है, ओके यानी फंगस है, वो कौन से स्तर पर आती है? ओके, आपका जो फंजाई है वो कौन से स्तर पे आती है? डीकम्पोजर में, आपका प्राइमरी प्रोड्यूसर में, सेकेंडरी कंज्यूमर में या टर्शरी कंज्यूमर में? ओके, देखो आपका जो प्राइमरी कंज्यूमर, सबसे पहले तो अगर देखा जाए, अगर देखा जाए तो आपका सबसे पहले प्रोड्यूसर्स आते हैं, प्रोड्यूसर्स, प्रोड्यूसर्स को का सेवन कौन करते हैं? हर्बीवोरस करते हैं, हर्बीवोर्स करते हैं। हर्बीवोर्स का सेवन कौन करते हैं? कार्निवोर्स करते हैं, कार्निवोर्स। ओके, और कार्निवोर्स के बाद जो बचता है उसका जो बचा होता है उसे कौन करता है? डीकम्पोज करते हैं। क्या करते हैं? डीकम्पोज। और डीकम्पोजर्स आपके कौन होते हैं? फंजाई। और फिर वापस ये इस तरीके से आता है। तो ये एक जंगल के इकोसिस्टम का इस तरीके से होता है। तो इसको इस इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा आपका वो क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए। अच्छा, फंजाई जो होती है, फंजाई जो होती है उसमें जरा ध्यान रखिएगा, फंजाई के जो अध्ययन होता है इसे हम बोलते हैं इसे हम बोलते हैं माइकोलॉजी, माइकोलॉजी, ठीक है। फंजाई के अध्ययन को क्या बोला जाता है? माइकोलॉजी बोला जाता है। Okay, study of fungi is known as mycology. Okay, अपघटक मतलब जो सड़ी गली चीजों पे उगते हैं। मशरूम नहीं खाते आप, मशरूम नहीं खाते तो मशरूम का अगर देखा हो, मशरूम इतनी आप जहाँ पे मशरूम पैदा होता है ना, अगर आपने वो जगह देख ली ना तो कभी मशरूम नहीं खाओगे। ओके, इतनी सड़ी गली जगह मशरूम को उगाया जाता है अंधेरे में। फंगस, और ये फंगस से तुम्हारे को बीमारी होती है। ये जो दांत घात खुजली सर में जू वगैरह फंगस के कारण ही तो होती है, लेकिन फंगस इंपॉर्टेंट भी होती है। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग का नाम आपने सुना होगा, अलेक ओके अलेक्जेंडर फ्लेमिंग का नाम आपने सुना होगा। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग फ्लेमिंग ने क्या करा था 1928 में वर्ल्ड की फर्स्ट एंटीबायोटिक, क्योंकि वायरस के अगेंस्ट दवाई नहीं बनती है, वायरस के अगेंस्ट वैक्सीन बनती है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है उसके अगेंस्ट हम एंटीबायोटिक यूज़ करते हैं। तो वर्ल्ड की फर्स्ट एंटीबायोटिक बनाई थी जिसका नाम था पेनिसिलिन, ठीक है, क्या था? पेनिसिलिन। और जो पेनिसिलिन है ना, ये आपका पता फंगस से बनती है। आपकी किससे बनती है? फंगस से बनती है। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं, अगला question. Okay, which part of biosphere reserve, okay biosphere reserve में strictly prohibited and protected from any external interference is called. Okay hmm okay जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। <clears throat> ओके, देखो बायोस्फीयर रिजर्व जो बनाया जाता है ना उसको ना तीन क्षेत्रों में बांटा जाता है। ओके, बायोस्फीयर रिजर्व जो बनाया जाता है उसे तीन क्षेत्रों में बांटा जाता है। जो उसका जो सबसे अंदरूनी क्षेत्र होता है ना, ठीक है, जो उसका जो सबसे अंदरूनी क्षेत्र होता है वो आपका क्या कहलाता है? कोर कहलाता है, ठीक है, कोर। जो उसका जो द्वितीय क्षेत्र होता है उसे हम बोलते हैं ट्रांजिशन जोन। यहाँ पे रह नहीं सकते लेकिन जंग, जंगली चीज़ों को उपभोग कर सकते हैं, जैसे लकड़ियाँ या किसी प्रकार की जड़ी बूटियाँ। और यहाँ पर आप ये क्या होता है, ह्यूमन सेटलमेंट, यहाँ पर ह्यूमन एक्टिविटी हो सकती है। लेकिन जो कोर रीजन है, कोर रीजन है, यहाँ किसी भी प्रकार की मानव की एक्टिविटी नहीं हो सकती, तो कोर जोन है, ये बायोस्फीयर रिजर्व होता है। Okay okay option number B होगा। नहीं ठाकुर साहब ये गलत है इस बार, ठीक है। बफर जोन, ये जो होता है ना आपका, ये आपका बफर, ये आपका जो होता है ना बफर जोन बोलते हैं इसे, ठीक है, बफर जोन ये शहर और जंगल के बीच का एक होता है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर होगा ट्वेल्व का बी आंसर होगा।
ओके, जहाँ पे किसी भी प्रकार की एक्सटर्नल इंटरफेरेंस नहीं कर सकते हैं। जैसे अगर आप जाते हो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है, वहाँ आप, आपको घूमने को मिलता है, तो वो एक क्या है, एक वो ट्रांजिशन जोन है, आप वहाँ पे रह नहीं सकते, लेकिन वहाँ पे आप घूम फिर के आ सकते हो। और जो अंदर घना है वो आपका कोर में होगा, वहाँ तो आपको अलाउ ही नहीं करेंगे जाने के लिए। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। ओके, अब भीम बांध वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपका कहाँ पे स्थित है? भीम बांध, भीम बांध वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपका कहाँ पे स्थित है, जल्दी से बताइएगा। Bhim Bandh wildlife sanctuary is situated at which place? तो भीम बांध वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपका कहाँ पे है? तो ये आपका मुंगेर डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। किस में पड़ता है? मुंगेर डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। भीम बांध आपका किस में पड़ता है? मुंगेर डिस्ट्रिक्ट। और मुंगेर कहाँ है? तो जीए के बिहार के लाला में पड़ता है, ठीक है, भीम बांध। ओके, तो आपका ये किस में पड़ता है? बिहार में पड़ता है। आगे बढ़ते हैं, Bori wildlife sanctuary, Bori B W S इसे बोलते हैं। तो बोरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपका कहाँ पे स्थित है, जल्दी से बताएगा। बोरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपका कहाँ पे स्थित है? बोरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपका कहाँ पे सिचुएटेड है? गुजरात में, मध्य प्रदेश में और आपका आसाम में या केरला में? तो जो बोरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ना, वो आपका पड़ता है सतपुड़ा माउंटेन रेंज में। सेवन्थ क्लास में कविता पढ़ी थी महादेवी वर्मा जी की, सतपुड़ा के सूने जंग, सतपुड़ा के घने जंगल सूने अनमने से जंगल। तो सतपुड़ा के जंगल है तो यानी आपके किस में पड़ेगा? मध्य प्रदेश में, क्योंकि गुजरात में तो सतपुड़ा नहीं आएगा, आसाम में तो सतपुड़ा नहीं आएगा और केरल में तो सतपुड़ा बिल्कुल भी नहीं आएगा। तो ऑप्शन नंबर बी। वैसे मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क है और महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा आपकी क्या है? महाराष्ट्र में आपकी सबसे ज़्यादा क्या है? वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। ओके, <clears throat> मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क है और महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर बताएगा। Which among the following multilateral convention seek to protect the human health and environment for from persistent organic pollution, जिसे पीओपी बोलते हैं? बॉन कन्वेंशन, स्टॉकहोम, रॉटरडैम या बेसल। तो बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। और सेशन को ना यार लाइक वगैरह ज़रूर कर दो, थोड़ा सा लाइक वगैरह करोगे ना हमें अच्छा लगता है, हमारी एनर्जी बढ़ती है, हमें भी लगता है यार कुछ मेहनत कर रहा है, बच्चों को समझ आ रहा है, तो एक एक जोश मिलता है। तो ज़रूर सेशन को लाइक करा करें, ये एक हमारे लिए संजीवनी बूटी का काम करता है। वैसे भी पूरा दिन घर में बैठ के आपके लिए कंटेंट बनाता है, पढ़ते हैं, और फिर ऐसा एक अप्रिसिएशन मिलता है ना, तो एक अंदर जोश पैदा होता है कि हाँ कुछ कर रहा है, कुछ में प्राप्त हो रहा है। तो which among the following material multilateral, तो ये आपका स्टॉकहोम कन्वेंशन था। कौन सा था? स्टॉकहोम। स्टॉकहोम किसकी कैपिटल है बताओ? ओके ओके, स्टॉकहोम किसकी कैपिटल है ये बताइएगा जरा फटाफट।
ओके, जल्दी से बताओ व्हाट इज द, आप मेरे से अगर आपको कांटेक्ट करना है तो आप मेरे को फेसबुक पे आप देख सकते हैं, मेरा नाम जीवेश कुमार है, आप देख सकते हैं मैं आपको फेसबुक पे पाया जाता हूँ। <laughs> ठीक है, ओके, तो ज़रा बताइएगा स्टॉकहोम किसकी कैपिटल है? Stockholm of capital of which country? Stockholm की कैपिटल तो बता दो। ओके, स्टॉकहोम किसकी कैपिटल है? Okay, Stockholm is the capital. Stockholm जिस देश की कैपिटल ना, वहाँ की एक लड़की ना बहुत बड़ी एनवायरमेंटलिस्ट है, उसका नाम ग्रेटा थनबर्ग है। उसका नाम क्या है? ग्रेटा थनबर्ग है। तो बताओ स्टॉकहोम की कैपिटल क्या है? स्टॉकहोम की कैपिटल आपकी किसकी कैपिटल है? स्वीडन में पड़ता है। किसमें पड़ता है? स्वीडन में। ठीक है, स्वीडन एक स्कैंडिनेविया कंट्री है। नहीं नहीं, सोवियत नहीं, Sweden, Sweden. Okay, very good Nazeen Khatoon, धन्यवाद। अच्छा, दाचीगम नेशनल पार्क बताया था जम्मू कश्मीर में पड़ता है, और वहाँ पे हम क्या, वैसे तो यहाँ पे कश्मीरी स्टैग लिखा आ गया तो आप ऑटोमेटिकली इसे आंसर कर दोगे। दरअसल इसे हंगुल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? हंगुल। और इसे अंग्रेजी में मस्क डियर भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मस्क डियर भी हम इसे बोलते हैं। ओके, मस्क डियर। जिनीवा तो बेटा स्विट्जरलैंड में जगह पड़ती है, ठीक है, स्विट्जरलैंड में जगह है जिनीवा, हंगुल। और ये जो है ना पाकिस्तान के जो का जो पाकिस्तान ने ऑक्यूपाइड कश्मीर कर रखा है और इंडिया का, उनके बीच पड़ता है। और पता आतंकवादियों का शिकार भी ये हिरण होता है, क्योंकि आतंकवादी जब इन्फिल्ट्रेट करता है तो अपने साथ ज़्यादा सामान कैरी करके नहीं लाते, ये मेरा ब्रदर बताता है। तो वो जंगली जीवों को ही मार कर खाता है, उसमें से हिरण उनका प्रिय भोजन होता है। फिर Cartagena protocol, okay, Cartagena protocol ये किससे संबंधित है? ठीक है, जल्दी से बताओ ना, कार्टेगेना प्रोटोकॉल, ओके, ये किससे संबंधित है? न्यूक्लियर वेस्ट या इन्वेजिव एलियन स्पीशीज और आपका लिविंग मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म, जल्दी से बताइएगा ये किससे संबंधित है। एक आपने, अगर आप में से कोई नॉनवेज नहीं खाता हो या आपने देखा हो, एक कैटफिश होती है, कैटफिश काले रंग की, ऐसे उसे हम रो मछली बोलते हैं, उसे खाया बहुत जाता है, ठीक है। तो मछली पालन में जो कैटफिश है ना, वो नॉर्मली जो होती है ना वो वाइट कलर की होती थी जो नेचुरली, उसे हमने हाइब्रिड कर दिया। अब वो कैटफिश ऐसी है वो कुछ भी खा जाती है, वो मतलब अगर लाश भी फेंक दो ना उसमें क्या कहता है नदी में, और वो कैटफिश होगी तो लाश को भी खा जाएंगी। तो इन्वेजिव एलियन स्पीशीज होती है। क्या है, किससे संबंधित है? इन्वेजिव एलियन स्पीशीज है। ओके, किससे? इन्वेजिव एलियन स्पीशीज से। कार्टेगेना प्रोटोकॉल आपका किससे संबंधित है? आपका इन्वेजिव एलियन स्पीशीज से संबंधित है, ठीक है। कार्टेगेना प्रोटोकॉल आपका किससे संबंधित है? इन्वेजिव एलियन स्पीशीज से संबंधित है। और सेशन को शेयर और लाइक जरूर करेगा, ओके, जल्दी से।
सेशन को शेयर और लाइक ज़रूर करेगा। कार्टेगेना प्रोटोकॉल, तो कार्टेगेना प्रोटोकॉल आपका जो है ना बायो सेफ्टी से रिलेटेड है। एक बार मैं आपको और मैं ज़रा चेक कर लेता हूँ एक बार, कभी कभार हमसे भी हो जाती है कि कार्टेगेना प्रोटोकॉल, ओके मैं मतलब ये है, सॉरी इसका बी ऑप्शन नहीं है इसका, मेरे को लगा बी है, इसका है ना लिविंग मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म। अभी मैंने इसे देखा, कार्टेगेना प्रोटोकॉल आपका किससे, एलएमओ से। एलएमओ है कि living modified organism resulting the modern technology from one, okay, कि उत्तम किस्म के जीव जो उत्पन्न किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी होगा ना डी। मैं भी गलत और आप भी गलत, केवल सुधा बघेल सही है, ठीक है। वर्ल्ड इकोलॉजी किसने प्रोड्यूस करा, वर्ल्ड इकोलॉजी, ओके, तो इकोलॉजी आपने किसने दिया है, आपका अर्नेस्ट हैंकल ने दिया है। इकोसिस्टम, इकोसिस्टम जो है वो आपका आस्टर टेंसले ने दिया है। चार्ल्स डार्विन ने थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन दिया, चार्ल्स डार्विन ने थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन दिया है, थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन। गलती करना is a very good thing, okay, गलती करना एक बहुत अच्छी चीज़ होती है। अगर गलत हो रहा है तो यानी इसका मतलब सही राह पे हो, सीरियसली। इसलिए तो कहा ना असफलता ही सफ, असफलता ही सफलता की कुंजी है, क्योंकि अगर सारे आंसर आने लगोगे तो मन में घमंड बैठ जाएगा कि भैया तेरे को सब आता है। रावण का अहंकार ही तो उसे लेके मरा था कि उसे सब चीज़ का ज्ञान था। तो अगर आपके गलत हो रहा है तो ये आपको एक कहता ना, बिना जहर के भी जीवन नहीं होता, तो थोड़ा सा जहर भी होना चाहिए जीवन में, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। अगर गलत हो रहे हैं तो वो ज़रूर करेगा, ठीक है, बिल्कुल राज ठाकुर। और इकोटोन क्या होता है? इकोटोन, इकोटोन होता है ऐसी जगह जहाँ पे दो आपके इकोसिस्टम मिलते हैं, जैसे एक जल का hydro hydro ecosystem, water ecosystem होता है और एक लैंड इकोसिस्टम होता है। अब जहाँ पे ये दोनों मिलते हैं, यहाँ पे जो स्पीशीज पाई जाती है, जैसे बेचारा मेंढक हो गया, पानी वाला सांप हो गया, बगुला हो गया, इन्हें हम क्या बोलते हैं? एज स्पीशीज बोलते हैं। इन्हें हम क्या बोलते हैं? Edge species. ओके, आगे बढ़ते हैं। Largest number of tiger reserve हमारे मध्य प्रदेश में, और मध्य प्रदेश में ही सबसे ज़्यादा टाइगर पाए जाते हैं। मध्य प्रदेश में टाइगर जो जितने पाए जाते हैं, और उनतीस जुलाई को उनतीस जुलाई को हम मनाते हैं विश्व बाघ दिवस, यानी वर्ल्ड टाइगर डे के तौर पे हम सेलिब्रेट करते हैं। वर्ल्ड टाइगर डे के तौर पे हम सेलिब्रेट करते हैं। तो आज के लिए इतने क्वेश्चंस बहुत रहेंगे, और ध्यान रखेगा अड्डा 24/7 पर आप विजिट करें तो आपको 72% डिस्काउंट मिलेगा कैपिटल U 191 discount code के बाद। और अगर आप अड्डा 24/7 की एप्लीकेशन तो डाउनलोड कर लो, उस पर आपको 73% डिस्काउंट मिलेगा। आप हमारे पर्टिकुलर बैचेस ज्वाइन कर सकते हैं, जैसे ctet का हो गया, इंग्लिश का ब्रह्मास्त्र हो गया, आधार हो गया, EMRS हो गया, KVS बैच हो गया या super TET हो गया, इन बैचेस को ज्वाइन कर सकते हैं। और आप टीचिंग का महापैक भी ले सकते हैं। टीचिंग का महापैक यूज़ करके आपको टेस्ट सीरीज़ भी मिलेगी और ये सभी बैचेस मिलेंगे। ध्यान रखिएगा, यूज़ करना है आपको कोड कैपिटल U 191, इससे आपको 73% ऑफ मिलेगा। तो थैंक यू वेरी मच, मिलते हैं कल शाम को 7 बजे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, गॉड ब्लेस you all.